Hi friends, मैं हूं माना, welcome to movie Shuvie. आज एक इंटरेस्टिंग सी डिबेट करने वाले हैं। देखो, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स ने बहुत सारा हमें कंटेंट दिया है, एक अलग ही तरीके की नज़रिया दिया है, अलग अलग स्टोरीज दी हैं, बहुत सारे ऐसे एक्टर्स दिए हैं हमें जो कि आप ये कह सकते हैं कि इस तरीके से अपनी एक्टिंग डिलीवर करें कि जैसे हमारे घर के आसपास कहीं रहते हों। ये बहुत ही रिलेटेबल तरीके के कैरेक्टर्स दिए। अब न्यूज़ ये है कि बहुत सारे बॉलीवुड एक्टर्स जो हैं अपना ओटीटी डेब्यू करने वाले हैं। अब ये हमें आज डिबेट करनी है कि क्या ये जो डेब्यू है ये हमारे लिए गुड न्यूज़ है कि बैड न्यूज़ है, क्योंकि जो फ्रीडम हमें इन एक्टर्स के साथ मिला जिनकी कोई परसेप्शन नहीं थी, कोई इमेज नहीं बनी हुई थी, तो जिस तरीके से वो अपनी एक्टिंग डिलीवर कर पाए, खुल के डायलॉग्स बोल पाए, कई बार तो गाली गलौज तक भी पहुंच गए, बट वो all that felt very very real to us. But anyways, आज मेरे पास कुछ ऐसे सीरीज़ के नाम हैं जिसके अंदर बॉलीवुड के जो सितारे हैं वो आपका डेब्यू करने वाले हैं ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। अब आपको डिसाइड करना है कि ये एक्टर्स जो हैं बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन हैं, वर्सेटाइल हैं, will they be able to manage the expectation which O T T platform has set. तो काउंटर प्रेशर है, ये आपको लगता है कि यार गंद घोलने के लिए यहाँ पर भी आ गए, वहाँ कर रहे थे जो करते रहते हैं, यार यहाँ पर एक जैसे कहते हैं ना एक प्लेइंग फील्ड छोड़ देते खाली, जहाँ पर और एक्टर्स को भी आ, मौका मिलता। ये आपको ऐसा लगता है कि आ, अब ओटीटी क्या तो मूवीज़ क्या, कंटेंट is the king. अब कंटेंट जहाँ भी जाए, किसी भी तरीके से कहीं पर भी रिलीज हो, really doesn't matter, we need good stories. तो अगर आपका वो नज़रिया है तो मैं आपको कुछ ऐसी एक्टर्स की वेब सीरीज़ के बारे में बताता हूँ और टेंटेटिवली मुझे उसके बारे में क्या अपडेट्स हैं वो बताता हूँ। तो पहले नंबर पे है शाहिद कपूर। उनकी दो ओटीटी के ऊपर चीज़ें आ रही हैं और स्पेसिफिकली ओटीटी के लिए बनी है, ऐसा नहीं है कि वो ओटीटी के ऊपर रिलीज़ हो रही हैं। पहले तो उनकी है फेक, राज और डीके ने ये क्वर्की ड्रामा थ्रिलर उन्हीं के लिए लिखा है एज पर their comments. तो अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर ये रिलीज़ होगी और इसके अंदर विजय सेतुपति जैसे भी बहुत ही मंझे हुए एक्टर हैं और साउथ और ये जो बॉलीवुड का जो ब्लेंड है यहाँ पर, वो मेरे ख्याल से इसको और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना देगा, जो कि mid of twenty twenty two के ऊपर रिलीज़ होगी। इसके दस एपिसोड होंगे। शाहिद कपूर की एक और नेटफ्लिक्स के साथ एक मूवी भी आने वाली है जो कि अली अब्बास जफर बना रहे हैं, जो कि एक थ्रिलर है। वो mid of twenty twenty two तक इसकी डेट एक्सपेक्टेड है। अभी इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं आई है, पर पता है कि ये दोनों mid of twenty twenty two को रिलीज़ हो जाएंगे। कोरोना नो कोरोना, क्योंकि जिस स्थिति पे इसकी शूटिंग का कार्यक्रम है वो इस टाइम पे रिलीज़ हो जाएंगे। फिर अक्षय कुमार की बहुत ही ज़्यादा टाइम से डिलेड the and जो है वो फिर से रिवाइवल हो गया है उसका, और अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर आपको देखने को मिलेगी। इसके तीन सीजन दोस्तों स्लेटेड हैं जिसके अंदर छः एपिसोड ईच आएंगे और ये mid of twenty twenty three में आपको कहीं देखने को जाके मिलेगी, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी टू के एंड में तो ये दोस्तों बननी शुरू होगी और इन बिटवीन अगर कोई भांजी आ गई तो शायद ये फिर बने भी ना, क्योंकि ये बहुत डिले चल रही है, टू थाउजेंड नाइनटीन से डिले चल रही है। पर जो चीज़ नहीं डिले चल रही है वो है Ajay Devgn की Rudra the edge of darkness, जो कि लूथर का रीमेक है।
और उसको बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं। तो ऐसा लग रहा है कि जब ये हॉटस्टार के ऊपर रिलीज़ होगी तो काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार आ, कुछ होना चाहिए, क्योंकि Ajay Devgn as an actor भी काफ़ी ज़्यादा इंटेंस है और ये भी काफ़ी ज़्यादा इंटेंस स्टोरी होनी चाहिए। हुज डन it के जोन के अंदर जाएगी, जहाँ पर आपको ईशा देओल भी देखने को मिल जाएगी। और ये अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी टू को रिलीज़ होगी। पहला जो सीज़न है इसका दोस्तों वो छः एपिसोड्स आएंगे। और मैं आपको ये भी बता दूं कि लूथर के जो एपिसोड्स आए थे, एपिसोड बोल रहा हूँ, सीरीज़ जो आई थी, वो करीबन छः सीरीज़ तो उसकी आ चुकी हैं अभी तक, छः सीजन तो आ चुके हैं। तो अगर पहला सीज़न रुद्रा का अच्छा चला तो मेरे ख्याल से ये भी एक लंबी कहानी बन जाएगी। और उसके बाद आ रही है कहानी ऋतिक रोशन की। ऋतिक रोशन दोस्तों the night manager करने वाले थे, एक इंटरनेशनल सीरीज़ जिसको बहुत ज़्यादा एक्लेम मिला था। अब वो ये नहीं कर रहे हैं, ये एक स्पाई थ्रिलर है जिसको अब आदित्य रॉय कपूर करेंगे और एंड ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी two को ये आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद माधुरी दीक्षित ने ने भी पीछे नहीं है और इसकी अनाउंसमेंट काफ़ी टाइम पहले ही हो गई थी नेटफ्लिक्स द्वारा। Finding अनामिका ये आपको नेटफ्लिक्स पे मार्च के महीने में देखने को मिलेगी। ये एक ऐसा फैमिली ड्रामा है जहाँ पर ये मैडम अचानक से वैनिश हो जाती हैं और फिर ये सारा कार्यक्रम इनको ढूंढने का होता है, जहाँ पर आपको संजय कपूर भी दिखेंगे। सोनाक्षी सिन्हा भी एक सीरीज़ कर रही हैं अमेजॉन प्राइम वीडियो को के साथ और यहाँ पर एक्सेल एंटरटेनमेंट ने इसको बैक किया है और रीमा लागती जो कि काफ़ी मंझी हुई मैं बोलूँगा डायरेक्टर है, वो ये सीरीज़ बना रही है जिसका नाम है फॉलन। और ये आपको जनवरी एंड तक इसकी अनाउंसमेंट या फरवरी तक आपको देखने को मिल जाएगी ये, और बहुत ही जल्दी आपको वेट नहीं करनी पड़ेगी इसकी, अब बस यहाँ आने ही वाली है। फिर है कपिल शर्मा, जो भी ऑलमोस्ट दो साल से बोल रहे थे कि आएगा आएगा आएगा, इसकी तो अनाउंसमेंट भी आ गई है। अट्ठाईस जनवरी को आपको ये देखने को भी मिल जाएगा। ये एक स्टैंड अप कॉमेडी शो है, Kapil Sharma I am not done yet, ये आपको नेटफ्लिक्स पे देखने को मिलेगा। ये काफ़ी टाइम से न्यूज़ के अंदर थी बट अब ये रिलीज़ हो ही जाएगी। फिर जया बच्चन जी भी पीछे नहीं है और जया बच्चन जी sadabahar नाम की एक वेब सीरीज़ के अंदर आएंगी जो कि mid of twenty twenty two में आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये इतने सारे कलाकार हैं, ये मंझे हुए कलाकार हैं, ये बहुत ही वर्सेटाइल कलाकार हैं, बट इनको बड़े पर्दे पर अभी तक हमने देखा है। तो क्या वो जो छोटे पर्दे की नुआंसेस होती हैं, the boy और the girl और the aunty और the uncle next door, और वो जो रियल वाली फील होती है कैरेक्टर्स के अंदर, क्या वो ये लोग दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे? कि क्या हम चाहते थे कि और जो एक्टर्स हैं, नए नए फेसेस हैं और ज़्यादातर ऐसे फेसेस जिसको आज तक जिसे कहते हैं ना प्रोत्साहित करा है ओ टी टी प्लेटफॉर्म ने कि नए नए चेहरे आते चले जाएं और नई नई कहानियाँ बताते चले जाएं, वैसा कुछ हो कि ये वाले एक्टर्स भी उतना ही धमाल मचा पाएंगे। या फिर जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला कि अब प्लेटफॉर्म एग्नोस्टिक कार्यक्रम हो गया है कि आप कंटेंट अच्छा लेके आइए, चाहे वो सिनेमा घर के लिए हो, चाहे वो टेलीविज़न के लिए हो, चाहे ओ टी टी के लिए हो, चाहे इवन वो यूट्यूब के ऊपर रिलीज़ हो जाए। यूट्यूब भी वैसे एक किस्म का ओ टी टी ही है। तो आप बताइए कि आपको क्या लगता है और आपकी क्या फीलिंग है। ये एक फीलिंग एक्सट्रीम भी हो सकती है, जस्ट एज अ क्यू के यार क्यों आ गए यार ये बॉलीवुड वाले, वैसी गालियाँ देते रहते हैं इनको बहुत से लोग, तो शायद ओ टी टी का भी कार्यक्रम ख़राब ना कर देंगे। जो भी आपका मन की प्रतिक्रिया ज़रूर शेयर करना, और अगर अलग से कुछ बताना बताना है तो फिर Movie Shuvie मेरा हैंडल है इंस्टाग्राम के ऊपर भी, वहाँ पर भी आप कनेक्ट कर सकते हो। Bye bye.